वेलकम चिल्ड्रेन, आप लोगों का स्वागत है। आप जाइए मत, थोड़ी सी मेरी बातों को आप ध्यान से सुनिए। सर आज क्या पढ़ाने वाले हैं सर, आज नया चीज़ क्या है? तो नया चीज़ ये है कि हम भारत का परिचय की बात करेंगे, यानी कहें तो इंट्रोडक्शन टू इंडिया, यानी भारत के परिचय के बारे में हम आज जानने वाले हैं। सर पहले तो आप इतिहास पढ़ा रहे थे, मैंने इतिहास का भी वीडियो बनाया है जो प्ले लिस्ट में पड़े हुए हैं। वह जो इतिहास जो पढ़े थे ना, वह कहानी के माध्यम से पढ़े थे। कैसे पढ़े थे सर? कहानी के माध्यम से पढ़ेंगे, पढ़े थे। और अब जो है, जो हम भूगोल जो पढ़ने वाले हैं, और यहाँ पर हमने लिखा है भारत का भूगोल पार्ट वन, यानी कहें तो कहें तो आपका ज्योग्राफी ऑफ इंडिया, यानी भारत का भूगोल के बारे में हम पहला वीडियो लेकर आ रहे हैं। तो आपके समक्ष पहला वीडियो लेकर आए हैं, तो आप शांति से पहले बैठ जाइए और शांति से पेपर और पेन लेकर लिखने का प्रयास कीजिएगा। ये नहीं है कि आप ऐसे ही बैठ जाए। सर ये पहले बता दीजिए ये किन के लिए है। ये जो है आप रेलवे से लेकर जो बीपीएससी की तैयारी करते हैं, ये पीटी के लिहाज से सबसे महत्वपूर्ण है और इनसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके फंस जाते हैं। तो आपको मैं मुख्य करा रहा हूं और आप जो है एनसीईआरटी का बुक ज़रूर फॉलो करें, मैंने ये बताया था, ठीक है। तो आइए हम सबसे पहले देखते हैं भारत के साथ। तो हम सबसे पहले भारत के मैप थोड़ा सा बनाते हैं और आप भी हमारे साथ बनाता बनाने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो हमने एक भारत का छोटा सा, ठीक है, भारत का हमने एक छोटा सा मैप बनाने का प्रयास किया है, ठीक है। ये आपका छोटा सा मैंने एक मैप जो है मैंने बनाया है, ठीक है, एक छोटा सा। तो ये भारत का एक मैप है जो आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। अब इनसे कैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, हम इनको देखते हैं थोड़ा से भारत के मैप में। सर कैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे? ये जो भारत जो है, आप भारत देख रहे हैं, ये आपका भारत जो है कब का है? तो ये पंद्रह अगस्त आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा उन्नीस सौ सैंतालीस, यानी कहें तो 15 अगस्त 1947 को ये हमारा देश जब आज़ाद हुआ था तब तो भारत ऐसा था। सच में सर ऐसा ही अभी भारत है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो एक देश है जिसका नाम है श्रीलंका। यहाँ पर देश देखेंगे आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, श्रीलंका। कौन सा देश है? तो श्रीलंका, याद रखेंगे। तो पहले हम देख लेते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से देश जो हैं भारत से सटे हुए हैं और कैसे एग्जाम में क्वेश्चन फंसा लिए जाते हैं। तो उनको देखेंगे और बारीकी बारीकी से समझने का प्रयास करेंगे कि ये एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं। सच में सर आएंगे? एकदम आएंगे। आप पहले पूरा वीडियो को देखिएगा तभी तो आएंगे ना। अब घबराइए मत, पूरे वीडियो को देखिए और समझने का प्रयास कीजिए कि बताया क्या गया है, ठीक है। साथ में लिखने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ पर आप एक देश देखिएगा जिसका नाम है नेपाल।
नेपाल। और ये मैं जो देश लिख रहा हूँ ये सब भारत से सटे हुए हैं, ठीक है। तो ये नेपाल है और इनकी राजधानी जो है ये काठमांडू है, इन बात को भी ध्यान में रखेंगे। जबकि यहाँ पर एक देश देखिएगा जिसका नाम है भूटान, और भूटान मैंने पूरा नहीं लिखा है, आधा भू लिखा है सिर्फ, तो भूटान है और इनकी राजधानी थिम्पू है। इन बातों को भी ध्यान रखिएगा, कोई दिक्कत है। तो अब हम देखते हैं कि यहाँ पर एक देश है जिसका नाम है बांग्लादेश, ठीक है, बांग्लादेश। ये बांग्लादेश जो है इनकी राजधानी है ढाका। कहाँ है सर? ढाका है, और ये भी भारत से सटे हुए हैं। अब सर और कोई है भारत से सटा हुआ देश? जी हाँ, और भी देश हैं जो भारत से सटे हुए हैं। तो यहाँ पर देखिएगा तो एक है म्यांमार, ये कौन सा देश है? ये है म्यांमार, और इनकी राजधानी कहाँ है सर? तो ये है बर्मा। इस बात को ध्यान में रखेंगे। और कोई देश है क्या सर? और भी देश हैं। यहाँ पर आप अपना दुश्मन जो है मानते हैं जिनको, जिनका नाम है पाकिस्तान। कौन सा है? पाकिस्तान। पाकिस्तान, पाकिस्तान जो है, ठीक है, इसकी राजधानी है इस्लामाबाद। इस बात को भी ध्यान रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, इनको ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब भारत से कौन से सट-, देश सटे हुए हैं? तो यहाँ पर जो है आप एक देश देखिएगा जिसका नाम है अफगानिस्तान। इनकी राजधानी जो है ये काबुल है। कहाँ है? तो काबुल है। इन बातों को ध्यान में रखेंगे, एकदम सर याद रख रहे हैं। तो यहाँ पर ये भारत से जो है यह देश सटे हुए। सर और कोई देश है क्या भारत से सटे हुए? जी, आपको पता होगा कि कोरोना कहाँ से आया था? तो कोरोना आया था चीन से। कहाँ से आया था? तो चीन से। तो ये हो गया आपका चीन देश। कौन सा देश? ये है आपका चीन, ठीक है। और यहाँ पर देखिएगा तो ये तिब्बत का क्षेत्र है। किसका क्षेत्र है? तिब्बत का। इस बात को भी याद रखेंगे, तिब्बत, तिब्बत का क्षेत्र, ठीक है, तिब्बत, तिब्बत का, तिब्बत का यह क्षेत्र है। इस बात को ध्यान में रखेंगे। सर इसकी राजधानी नहीं बताएं तो चीन की राजधानी है बीजिंग। यहाँ तो कोई दिक्कत है नहीं। आपको समस्या क्या है? और यहाँ पर आप देश देखिएगा तो यहाँ पर देश आप देखिएगा तो यहाँ जो है आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं है ना। मैं अकेले वीडियो को बना रहा हूँ तो थोड़ा सा मैं देख लेता हूँ दिखाई दे रहा है कि नहीं। ठीक है, थोड़ी सी कट रही हैं तो आपको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, यहाँ ध्यान, ध्यान देखिएगा, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। तो ये है आपका मालदीव। कौन सा है ये? मालदीव, ठीक है, ये मालदीव जो है यह देश है। तो ये श्रीलंका और ये मालदीव जो है ये जो है जल से सटे हुए हैं, भारत के पड़ोसी देश हैं। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्वेश्चन एग्जाम में कैसे सर पूछे जाएंगे? क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे कि भारत के कितने ऐसे पड़ोसी देश हैं, पड़ोसी देश कितने हैं, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भारत के पड़ोसी देश कितने हैं। तो भारत के जो पड़ोसी देश हैं, पड़ोसी, ठीक है, पड़ोसी देश की बात करेंगे तो उनकी संख्या है नौ। सर कैसे नौ मान लें? देखिए यहाँ पर एक मालदीव है, एक श्रीलंका है और एक बांग्लादेश तीन हो गया, एक म्यांमार चार हो गया, एक भूटान पाँच हो गया, एक नेपाल छः हो गया, एक चीन सात हो गया, एक पाकिस्तान, ठीक है, ये आठ हो गया, एक अफगानिस्तान। तो ये पड़ोसी दो देश हैं, इनकी संख्या है नौ। यहाँ तक कोई दिक्कत है? नहीं सर, हमको तो समझ में आ गया। अब हम बात करेंगे तो ये जो देश देख रहे हैं ना, तो कुछ देश जो हैं कुछ स्थल से सटे हुए हैं, स्थल से सटे हुए हैं, और कुछ देश जो हैं जल से सटे हुए हैं, ठीक है, स्थल से सटे हुए हैं और कुछ जो देश हैं, ठीक है, जल से, जल से सटे हुए हैं। सर जल स्थल मतलब क्या होता है? जो भूमि से सटे हुए ना उसे हम स्थल बोलते हैं। तो ये जो आप देखेंगे तो सात जो ऐसे देश हैं जो स्थल से सटे हुए हैं, कितने? सात। जबकि दो, दो ऐसे देश हैं जैसे मालदीव, ठीक है, और श्रीलंका, ये दो ऐसे देश हैं जो आपके जल से सटे हुए हैं। तो इन बातों को भी ध्यान रखेंगे। सच में सर इतना समझ में आ रहा है? जी जी सर इतना समझ में आ रहा है। तो आ रहा है तो पूरा वीडियो को देखिए, आप घबराइए मत। पहला वीडियो है, आप कहीं जाने का प्रयास मत कीजिए, आप पूरे वीडियो को समझने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ पर आप देखेंगे कि तीन ऐसे देश हैं जैसे पाकिस्तान, बांग्लादेश और म्यांमार, ये तीन ऐसे देश हैं जो स्थल से भी यहाँ पर सटे हुए हैं और जल से भी सटे हुए हैं। तो तीन ऐसे देश हैं जो भारत में, तीन ऐसे देश हैं जो भारत से स्थल से भी और जल से दोनों से घिर, दोनों से सटे हुए हैं। स्थल, स्थल तथा जल दोनों से कितने ऐसे देश हैं जो स्थल और जल दोनों से सटे हुए हैं? तो वह है आपके तीन देश। इस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में फंसा लिए जाते हैं। तो आपको यहाँ तक समझ में आ रही होगी। यहाँ तक कोई दिक्कत है, कोई समस्याएं हैं? नहीं ना। अब थोड़ी सी बात करते हैं। यहाँ पर आप देखिएगा ये, ये जो बांग्लादेश जो है तो यहाँ पर देख रहे हैं कि भारत से जो है यहाँ पर सटा हुआ है, ये भी सटा हुआ है। लेकिन क्वेश्चन एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि इसमें से कौन से सबसे ज़्यादा जो, कौन सा ऐसा देश है जो सबसे ज़्यादा जो है स्थल को, भारत के स्थल को घेरे हुए हैं। तो वह जो देश है ये बांग्लादेश है और ये कितना घेरा हुआ है तो चालीस छियानवे, यानी कहें तो चार हज़ार छियानवे किलोमीटर में यह जो है इनका जो क्षेत्र है यह स्थल से सबसे ये जो है क्या हुआ है, घेरा हुआ है। इन बातों को ध्यान रखेंगे। सब देशों में से सबसे अधिक जो बांग्लादेश जो है ये जो है स्थल से, स्थल से घेरे हुए हैं किसको, भारत को। इस बात को याद रखेंगे। जबकि यहाँ पर बात करेंगे 106 किलोमीटर जो है ये जो है ये सबसे कम जो है यह अफगानिस्तान जो है भारत से, भारत की जो सीमा को है छूता है। जबकि यहाँ पर बात करेंगे कि बांग्लादेश जो है ये सबसे ज़्यादा जो है भारत की सीमा को छूता है। कितना किलोमीटर, तो यहाँ पर करेंगे चार हज़ार, ठीक है, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर जो है यह बांग्लादेश जो है यहाँ पर ये छूता है। इतना बात को ध्यान में रखेंगे। यहाँ तो कोई दिक्कत है, कोई समस्या है, आप लिख लीजिए, यहाँ पर मैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ तक कोई दिक्कत है नहीं ना। थोड़ा सा बात करते हैं। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर तो यहाँ पर है बंगाल की खाड़ी, यहाँ पर बंगाल, बंगाल की खाड़ी, ठीक है। अब पूछेंगे सर खाड़ी किसे कहते हैं, तो खाड़ी भी मैं बता देता हूँ कि खाड़ी किसे कहा जाता है। जो खाड़ी की बात करेंगे कि जो तीन ओर से, तीन ओर भूमि से घिरा हो, तीनों ओर से मान ली, मान लीजिए कि यह भूमि है, इधर भी स्थल है, यह स्थल है और इधर पानी है, यानी कहें तो तीन ओर भूमि से घिरा हो, ठीक है, तीन ओर से भूमि से घिरा हो और एक ओर से पानी से घिरा हो, उसे कहते हैं क्या, खाड़ी कहते हैं। क्या कहते हैं, खाड़ी। अब खाड़ी दो प्रकार के होते हैं, एक बड़ा खाड़ी, एक छोटा खाड़ी। तो हम अगले वीडियो में उसके बारे में चर्चा करेंगे। बस खाड़ी याद रखना है कि जो तीन ओर स्थल से घिरा हो और एक ओर किससे, जल से घिरा हो, उसे खाड़ी कहा जाता है। लेकिन और भी याद रखेंगे कि जो तीन ओर, यहाँ पर ऐसे बात करेंगे कि इधर भी जल है, इधर भी जल है, ठीक है, दिखाई दे रहा होगा, इधर भी जल है और इधर भी जल है, यानी तीनों ओर पानी से घिरा हो और एक ओर स्थल से घिरा हो, वैसे वैसे क्षेत्र को प्रायद्वीप कहा जाता है। तो यहाँ पर यह भारत जो है, ये भारत, यह भारत जो देश है, इसे जो है ये इधर दक्षिण वाले क्षेत्र को क्या कहा जाता है, दक्षिणी, दक्षिणी भारत के नाम से, दक्षिण प्रायद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। कौन से नाम से, दक्षिण प्रायद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। संविधान में भारत तथा इंडिया दो ही शब्द का प्रयोग किए, किए गए हैं, इन बातों को भी ध्यान में रखेंगे। यहाँ तक कोई समस्या है, कोई दिक्कत है? नहीं ना, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब थोड़ी सी हम बात करते हैं कि यहाँ पर हमने देखा कि भाई यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो स्थल से, स्थल से जो सटे हुए हैं, जो अन्य जो देशों की जो सीमा है हमारे भारत से सटे हुए हैं, तो कुल कितना किलोमीटर सटे हुए हैं, यह भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इन बातों को ध्यान में रखेंगे कि कितना किलोमीटर सटा हुआ है। तो देख लेते हैं, थोड़ी सी कमेंट देख लेते हैं कि कितने कितने किया है। बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग कमेंट कर रहे हैं सोनू बाबू, ठीक है, तो ये कितना है, तो भाई यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है ये पंद्रह सौ दो, ठीक है, पंद्रह दो सौ किलोमीटर जो है यहाँ पर बात करेंगे इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, यानी पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर तक ये जो है इनका क्षेत्र जो है ये फैला हुआ है। सर पढ़ के बता रहे हैं, सर एकदम पढ़ के बता रहे हैं क्योंकि टेंशन ना हो जाए आपको। तो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर तक तो यह क्षेत्र जो है ये स्थल से घिरे हुए हैं। तो अब बताइए सर, अब यहाँ से जो है जल है, यहाँ पर देखिएगा तो ये जल है सभी, और यहाँ पर जल जो है यहाँ पर अरब सागर है। कौन से सागर है? अरब सागर। कौन से सागर है? अरब सागर है। और यहाँ पर देखिएगा ये श्रीलंका और मालदीव है, इसके नीचे जो है यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा होगा, मैं लिख देता हूँ यहाँ से, यहाँ से जो है यहाँ पर अब लिख देता हूँ, इधर जो क्षेत्र है श्रीलंका और मालदीव, इधर नीचे का जो क्षेत्र है भारत के दक्षिण का, यहाँ पर है हिंद महासागर। कौन से महासागर? हिंद महासागर, महासागर यहाँ पर लिख लेंगे आप लोग, कोई टेंशन ना होना चाहिए, इस बात को ध्यान में रखेंगे। और ये मालदीव और जो श्रीलंका देश है वह हिंद महासागर में आता है, इन बात को ध्यान में रखेंगे। यहाँ तक कोई समस्या है, कोई दिक्कत है, कोई समस्या नहीं ना? अब यहाँ पर बात करते हैं सर, तो ये तो बता दिया आपने कि यहाँ से यहाँ तक जो है पंद्रह सौ पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। अब बताइए कि तटीय कितनी लंबाई है, तो इनकी लंबाई जो है यहाँ पर बात करेंगे इकसठ सौ किलोमीटर, ठीक है, कितना? इकसठ सौ किलोमीटर जो है ये इनकी लंबाई है। इन बातों को भी ध्यान में रखेंगे। कोई समस्या है? कोई समस्या नहीं ना सर? पूरे बताइए। यहाँ पर आप देखिएगा, इसको मिटा देते हैं हम, थोड़ी सी आप लिख लिए होंगे तो ठीक है, इसको मिटा देते हैं क्योंकि आपको समस्या ना हो, ठीक है। यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर तो यहाँ पर आप देखिएगा तो ये अंडमान निकोबार है और इसमें जो है द्वीपों की संख्या जो है 204 बताई जाती है, ठीक है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, ठीक है, 204 यहाँ पर बताई जाती है। जबकि यहाँ पर आप देखिएगा, ये देख लीजिए पहले, यहाँ पर देखिएगा आपकी, तो यहाँ पर है, यहाँ पर है आपका, यहाँ पर अब छोटे-छोटे मैंने द्वीप बनाया है, यह है लक्षद्वीप, लक्षद्वीप, ठीक है, यह द्वीप है लक्षद्वीप। और इसमें जो है लक्षद्वीप में कुल द्वीपों की संख्या जो है वह 36 है। कितनी है? 36 है। सर द्वीप किसे कहते हैं वो भी बता दीजिए, द्वीप भी बता देते हैं, ठीक है। द्वीप जो होता है एक छोटा भूखंड, छोटा भूखंड जो चारों तरफ जल से घिरा हो, छोटे भूखंड जो चारों तरफ जल से घिरे हों वह कहा जाता है द्वीप। बात समझ में आ रही है? जी सर। अगर बड़ा भूमि हो तो उसे कहा जाता है महाद्वीप। जो बड़ा जो है, बड़ा भूखंड हो, बड़ा भूमि का क्षेत्र हो, जो चारों तरफ से पानी से घिरा हो, उसे कहा जाता है महाद्वीप, और छोटे भूखंड को कहा जाता है द्वीप। बात समझ में आ रही? तो यहाँ पर जो है लक्षद्वीप में, लक्षद्वीप में जो है द्वीपों की संख्या कितनी है? 36 है। यह कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं सर, सच में पूछे गए हैं जी, सच में पूछे गए हैं। यहाँ तक बातें समझ में आ रही है? जी सर समझ में आ रही है।
अब थोड़ी सी मैं बता दूं कि पूरे द्वीप को मिलाकर ये द्वीप पूरे सबको सब पूरे क्षेत्रफल पूरे जो बात करें कि पूरे इसकी लंबाई जो है भारत के पूरे द्वीप और ये तटीय और स्थलीय मार्ग को मिलाकर कुल लंबाई कितनी है, तो ये है पचहत्तर सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर जो है इनकी टोटल लंबाई है। इन बातों का ध्यान रखें। बोलेंगे सर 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 रुकिए, यहाँ पर तो नेट पर छः दिखाई दे रहा है, तो नेट पर छः दिखाई दे रहा है, लेकिन एनसीईआरटी बुक में आपके पाँच दिए गए हैं। तो आप जो भी देख लीजिए, अगर ऑप्शन के अनुसार आप लगा लीजिएगा। कोई समस्या है? नहीं सर, कोई समस्या नहीं। थोड़ी सी और समझा दीजिए, थोड़ी सी और समझा देते हैं। आप जाने का प्रयास मत कीजिए, वीडियो को पूरा देखिए, बात समझ में आ रही है, अब घबराइए मत, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप देखिएगा तो यह रेखा है, यह रेखा है, यह रेखा जो है इसे बोला जाता है बॉर्डर यानी सीमा। ये सीमा जो है, ये जो सीमा आपको दिखाई दे रहे हैं, ये जो है यह सीमा है रेड, ठीक है, ये है डुरंड रेखा। कौन सी रेखा है? डुरंड रेखा। आप बोला सर रेड, ये रेड क्लिप रेखा है। ये कौन सी रेड, कौन सी रेखा है? Red cliff. और भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी रेखा है? तो रेड क्लिप, रेड की ली क्लिप, ठीक है, रेड क्लिप जो है यह रेखा है। और इसका निर्माण कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस में ये इनका निर्माण हुआ था रेड क्लिप की। जबकि बात करेंगे कि यह डुरंड जो रेखा है इनका निर्माण कब हुआ था, तो ये हुआ था अठारह सौ अठारह सौ छियानवे में ये इनका निर्माण हुआ था, ठीक है। कहीं कहीं सर आप देखते हैं कि अठारह सौ तिरानवे लिखा है, ठीक है, तो अठारह सौ जो तिरानवे जहाँ लिखा रहता है अठारह सौ तिरानवे, ठीक है, अठारह सौ जो तिरानवे लिखा रहता है, ये जो है नक्शा पर ये रेखा को दर्शाया गया था, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखेंगे। सर चीन और भारत के बीच में एक रेखा है जी, ये जो है उन्नीस चौदह।